सो वेलकम फ्रेंट्स स्वागते आप सभी का डेली न्यूज अपयर्स की सिरीस में बैसिक नोलेज के साथ साथ फ्रेंट्स अगर आप किसी भी एक्जाम की त्यारी कर रहो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत मेतनों रहने वाला है अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहो तो चैनल को सब्सक्राब करके वेल आइकन को प्रेस कर लीजिए इसकी पीडियेप आप टेलिग्राम से डाउन्डोड कर सकते हूँ लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रप्शन है मिल जाएगी दोस्तों सभी जानते कि प्रधानमत्री मोदी अमेरिकी दोरे पर थे उस दोरान उनोंने अनेक मुद्धो पर जो वाइडिन के साथ चर्चाई की है और इस चर्चा के दोरान अनेक प्रकार की डिल्स उनके दोरा साइन की गई है अब उसी से रिलेटेट एक न्यूज निकल कर हाली में सामने आईए देखे फर्ट्स अमेरिका और भारत ने उन तरीकों को अपनानेकी दिशा में कदम बढ़ाया है जिससे दोनों देश अपने रक्षा सर्यों को बढ़ा सके वाइट हाउस ने हाली में कहा है कि दोनों देश ने पहली बार अमेरिकी कमानों में तीन भारती संपर्क अधिकारीं को रखने का समझता किया है संपर्क अधिकारी मतलब liaison officers वाइट हाउस की तरफ से वयान आया है कि ये जो समझता है यह हमारी साज़दारी को गहरा करेगा और महत्फोन इंफोर्मेशन को शेयर करने में दोनों देश्यों की मदद करेगा अब वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम याँ पर थोड़ा सा समझ लेते हैं कि liaison officers होते क्या हैं ठीक एक इस तरह से कारी करते हैं फ्रेंट से एक संपर्क अधिकारी मतलब एक liaison officer basically वह व्यक्ति होता है जो दो या दो से अधिक organizations के बीच संपर्क इस्थापित करता है मतलब उसका काम ही यह होता है कि वो जिस भी संगटन से जुड़ा होता है उन संगटन की mutual concerns के मामले में उनकी activities को लेखर communication करता है और उनमें आफसी सामझेशी बीचाने का काम करता है जनरली होता है कि कोई भी organization किसी दूसरी organization से संपर्क इस्थापित करने के लिए या आफसी सामझेशी बीचाने के लिए उस संगटन में या उस organization में अपने एक संपर्क अधिकारी को अपने एक liaison officer को शामिल कर देता है ठीक उसी प्रकार इंडिया भी अमेरिकी कमानों में अपने liaison officers को शामिल करेगा चुकि हम यहाँ पर बात कर रहे हैं military की, SENA की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर हम पहले समझते हैं कि military liaison officer क्या होता है जिसको हम short में बोलते हैं M-L-O सेना में एक liaison officer यह SENA की unit को collateral damage से बचाने के लिए उनकी activities को coordinate करते हैं वे अलग-अलग समों के बीच understanding बढ़ाते हैं और यह कोशिस करते हैं कि सभी groups SENA की जितने भी units होती है वो सभी आपस में एक्था हासिल करें उन सभी में एक्था बनाने का काम इस liaison officer का होता है तो I hope आपको यहाँ पर समझ मा रहा होगा लेकिन यहाँ पर होता यह कि हर चीज में कुछ चुनोतिया होती है ठीक उसी प्रकार यह जो liaison officer होता है किसी ऐसे व्यक्ति को चुना जाता है जिसकी भास्षा से लिए काफी मजबूत हो जो language के बारे में काफी अच्छे से जानता हो और उसका जो communication skill होता है वो भी काफी अच्छा होना चाहिए क्योंकि यही communication skill उन दोनों संगटनों को आपस में जोड़ने के लिए एक महत्पुन कड़ी का काम करते है इसलिए कोई भी ऐसा व्यक्ति जो liaison officers के रूप में विदेश में तेनात होता है तो उसको सबसे पहले इस्तानी भास्षा में पारंगत होने की आवशकता होती है जैसा कि मैंने आपको बताया है कि PM Modi की अमेरीकी विजिट के दोरान अनेक समझते हुए है तो उन में से कुछ important समझते जिसके बारे में जानना आप लोगों के लिए काफ़ी जरूरी है उन में पहला समझता है General Electric और हिंदुस्ता नेर्नोटिक स्लिम्टेट के भीच हुआ जेट इंजन का समझता ठीके जिसके बारे में मैंने एक डिटेट वीडियो बनाया है वो नीचे आपको description box में मिल जाएगा आप वहाँ से देख लीजिएगा इसमें दूसरी डिल हुए MQ-9 refer drone के बारे में और इसके बारे में भी मैंने एक डिटेल वीडियो बनाया है जनरल इलेक्ट्रिक और हिंदुस्ता नेर्नोटिक्स लिम्टेट इस डिल से भारत में F414 fighter jet engine को प्रोडूस करेगी और ये engine तेज़े से एरकाप्ट में काम आएगा इसके बारे में डिटेल से जानने के लिए आप नीचे description box समझा कर वीडियो देख सकते हो और दूसरा जो समझूता है जो की MQ-9 Reaper Drone का है फरस भारत और अमेरिका ने General Atomics MQ-9 Reaper सशक्त डोन की खरीद पर एक मेगा डिल की खुशना की है MQ-9 Reaper Drone ये भारत के राश्टी सुरक्षा के लिए काफी एहम है इस Drone की जो तेनाती है फ्रेंड से हिंद मासागर और चाइनिस बॉर्डर पर देश की सुरक्षा को सुनिश्चित करेगी और लगबख 29,000 करण रुपे के सोधे से भारत को 30 लड़ा को Drone मिलेंगे अगर इसके बारे में आपके कोई विचार है तो आप कमेंट बुक सुन बताईए अगर वीडियो पसंद आया तो से लाइक कर लीजी चैनल पर नहीं हो चैनल को सब्सक्राब कर लीजे विश्यो वेरी बेस्ट तेंकिस सो मच